नवी मुंबई के नेरूल इलाके में इमारत का हिस्सा डाहा दो की मौत दो अन्या घायल नवी मुंबई के नेरूल इलाके में बुद्वार को एक इमारत का हिस्सा डहे गया इस हास्से में दो लोगों की मौत हो गई है घटना इस्तल पर पहुँचे नवी मुंबई नगन न गम के आयुकतन राजश नार्वेकर ने बताया कि तुलसी भवन इमारत की तीसरी मंजिल का स्लाप कल रात 9 बजे के आसपस गिर गया जिससे दो लोगों की मौत हो गई है हास्से में घायर हुए दो अन्या लोगों को अस्पताल में भरती कराया गया इमारत को खाली करा लिया गया है गुरुवार को इमारत की शुरक्षा जांच की जाएगी मौके पर पहुँचे आदिकारी ने क्या जानकारी दी है आईए सुनते है करीब रात को नव बजे इस बिल्डिंग का थर्ड फ्लोर का स्लैप जो है वो कुलैप्स हुआ सेकेंड फ्लोर पे गिरा सेकेंड का फॉस्क पे गिरा इस तरह से वो पूरा एक कॉलम जो है स्केर् framework नीचे गिर गया था कřीती लोगों को सवपोड से हुच रिसकी किया है और चार लोगों को हीचारinkों की मौत हुई और दो लोग अभी ऑस्पिटल में एड्मिटेड है अभी हमने उसमें खबरदारी बतारने के लिए हमने उस बिल्डिंग को खाली किया है और लोगों को हमने हमारे समाज मंदिर में शिफ्ट कर रहे हैं हम कल इसका स्ट्रक्चरल अडिट करेंगे और विल्डिंग सेफ अगर होगी तो उसके बाद हम यह लोगों को शिफ्ट करने के बारे में सोचें के लोकादाई का इमारती था प्रश्ट